वेलकम फ्रेंड्स, हमारे चैनल GET SET KNOWLEDGE में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको 50 क्वेश्चंस आधुनिक काल के होंगे। इसमें विदेशी कंपनियों का भारत में आना तथा भारत में उन कंपनियों के जो गवर्नर रहे हैं तथा उनके जो कार्य रहे हैं उससे संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया गया है जो किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। मध्यकाल तथा प्राचीन भारत के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। इसके लिए चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें और यदि यह वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो इसे लाइक अवश्य कर दें। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला यूरोपीय यात्री कौन था जिसने भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी? तो इसका सही उत्तर है वास्को डी गामा। तो वास्को डी गामा वह पहला यूरोपीय यात्री था जिसने भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर टू, वह कौन सा यूरोपीय यात्री था जो चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत के कालीकट तट पर उतरा था? तो इसका उत्तर भी है वास्को डी गामा, जो कि पहला यूरोपीय यात्री था जो चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत के कालीकट तट पर उतरा था। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। Question number three, Vasco da Gama कहाँ का यात्री था? तो वास्को डी गामा यात्री था पुर्तगाल का। क्वेश्चन नंबर फोर, पुर्तगाल का भारत में पहला गवर्नर कौन था? तो इसका सही उत्तर है फ्रांसिस्को दा अल्मीडा। पुर्तगाल का भारत में पहला गवर्नर था और इसका जो शासनकाल रहा है वो रहा है पंद्रह सौ पाँच से पंद्रह सौ नौ ईस्वी तक। क्वेश्चन नंबर फाइव, पंद्रह सौ दस ईस्वी में गोवा को बीजापुर के शासक से किसने छीना? तो इसका सही उत्तर है अल बुकर्क ने पंद्रह सौ दस ईस्वी में गोवा को बीजापुर के शासक से छीना था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पंद्रह सौ तीस ईस्वी में कोचिन की जगह गोवा को राजधानी किसने बनाया था? तो इसका सही उत्तर है पुर्तगाली वायसराय नानू डी कुन्हा ने पंद्रह सौ तीस ईस्वी में कोचीन की जगह गोवा को राजधानी बनाया था। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में तंबाकू की खेती तथा प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किसने की थी? तो विदेशी कंपनियों में सबसे पहले इसकी शुरुआत की थी पुर्तगाली कंपनियों ने। क्वेश्चन नंबर एट, गौथिक कला का भारत में प्रारंभ किसने किया था? तो इसका सही उत्तर है पुर्तगालियों ने गौथिक कला का भारत में प्रारंभ किया था।
क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में आने वाला पहला डच नागरिक कौन था? तो उसका सही उत्तर है कार्नेलिस डी हस्तमान, वह पहला डच नागरिक था जो भारत आया था। क्वेश्चन नंबर टेन, 1605 ईस्वी में डच कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो इसका सही उत्तर है मसूलीपट्टनम में 1605 ईस्वी में डच कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी। क्वेश्चन नंबर इलेवन, स्वर्ण के पैगोडा सिक्कों को किसने चलाया था? तो इसका सही उत्तर है डच। तो डच लोगों ने स्वर्ण के पैगोडा सिक्कों को सबसे पहले चलाया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो इसका सही उत्तर है 1600 ईस्वी में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आ, क्योंकि भारत पे ईस्ट इंडिया कंपनी का सबसे लंबा शासन रहा है, तो 1600 ईस्वी में इस कंपनी की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, 1609 ईस्वी में कौन सा अंग्रेज जहांगीर के दरबार में राजदूत बनकर आया था? तो इसका सही उत्तर है कैप्टन हॉकिंस जेम्स, वह पहला अंग्रेज था जो जहांगीर के दरबार में राजदूत बनकर आया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, 1615 ईस्वी में कौन सा अंग्रेज जहांगीर के दरबार में व्यापारिक केंद्र की स्वीकृति लेने आया था? तो ये क्वेश्चन दोनों ही अलग अलग हैं, मगर इसमें स्टूडेंट काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसका सही उत्तर है फोर्टीन का सर थॉमस रो, वह पहला अंग्रेज था जो जहांगीर के दरबार में व्यापारिक केंद्र स्थापित करने की स्वीकृति लेने आया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अंग्रेजों ने भारत में सबसे पहले व्यापारिक कोठी की स्थापना कहाँ की थी? तो इसका सही उत्तर है मसूलीपट्टनम में 1611 ईस्वी में अंग्रेजों ने भारत में सबसे पहले व्यापारिक कोठी की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अंग्रेजों ने पहली अपनी जो फैक्ट्री थी वो कहाँ स्थापित की थी? तो इसका सही उत्तर है सूरत। 1608 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की थी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, 1774 ईस्वी में बंगाल का गवर्नर कौन बना था? तो इसका सही उत्तर है वॉरेन हेस्टिंग्स 1774 ईस्वी में बंगाल का गवर्नर बना था। क्वेश्चन नंबर एटीन, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में बनारस में संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है जोनाथन डंकन ने सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस में संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना की थी।
Question number 19, the Asiatic Society of Bengal की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सत्रह सौ छियासी ईस्वी में बंगाल का गवर्नर जनरल कौन बना था? तो इसका सही उत्तर है Lord Cornwallis. Question number twenty one, स्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त लागू किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, प्रशासनिक सेवा तथा नागरिक सेवा की शुरुआत किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में प्रशासनिक सेवा तथा नागरिक सेवा की शुरुआत की थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, तटस्थता तथा अहस्तक्षेप की नीति किसने अपनाई थी? तो इसका सही उत्तर है सर जॉन शोर ने, जिनका शासन रहा सत्रह सौ तिरानवे से अट्ठानवे ईस्वी तक, उन्होंने तटस्थता तथा अहस्तक्षेप की नीति अपनाई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, सहायक संधि की नीति किसने अपनाई थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड वेल्जली ने सहायक संधि की नीति अपनाई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड वेल्जली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, अठारह सौ सात ईस्वी में दासों के व्यापार पर रोक किसने लगाई थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका सही उत्तर है सर जॉर्ज बार्लो ने अठारह सौ सात ईस्वी में दासों के व्यापार पर रोक लगाई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, अठारह सौ नौ ईस्वी में महाराजा रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की संधि हुई, उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड मिंटो। तो लॉर्ड मिंटो उस समय के गवर्नर थे जिस समय अठारह सौ नौ में महाराजा रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की संधि हुई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, प्रेस पर लगे प्रतिबंध को किसने समाप्त किया था? तो वह कौन सा गवर्नर था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड हेस्टिंग्स ने प्रेस पे लगे प्रतिबंध को समाप्त किया था, Lord Hastings.
Question number twenty nine, tenancy act या काश्तकारी अधिनियम किसने लागू किया था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड हेस्टिंग्स ने 1822 में इसे लागू किया था। तो क्वेश्चन नंबर 29 का सही उत्तर है लॉर्ड हेस्टिंग्स। क्वेश्चन नंबर 30, प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824 से 26 के बीच में चला, ये किसके समय में हुआ था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड एमहर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर 30 का सही उत्तर है लॉर्ड एमहर्स्ट, वह गवर्नर था जिसके समय में ये युद्ध हुआ था। क्वेश्चन नंबर 31, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत का पहला गवर्नर जनरल था। तो क्वेश्चन नंबर 31 का सही उत्तर है Lord William Bentinck. Question number 32 है, राजा राममोहन राय के परामर्श पर सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाला भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उसका सही उत्तर है लॉर्ड विलियम बेंटिक। राजा राममोहन राय के परामर्श पर सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाला भारत का पहला गवर्नर जनरल था। तो क्वेश्चन नंबर 32 का सही उत्तर है Lord William Bentinck. Question number 33, Kolkata में मेडिकल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड विलियम बेंटिक ने 1835 में कोलकाता में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की थी। तो क्वेश्चन नंबर 33 का सही उत्तर है Lord William Bentinck. Question number 34, ठगी प्रथा को समाप्त करने का श्रेय किसे जाता है? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड विलियम बेंटिक को ठगी प्रथा को समाप्त करने का श्रेय जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 34 का सही उत्तर है Lord William Bentinck. Question number 35, बालिका हत्या पर प्रतिबंध किसने लगाया था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड विलियम बेंटिक ने 1830 में बालिका हत्या पर प्रतिबंध लगाया था। तो क्वेश्चन नंबर 35 का सही उत्तर है Lord William Bentinck. Question number 36 है, भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड चार्ल्स मैटकाफ, जिसे मुक्तिदाता कहा जाता है भारतीय प्रेस का। तो इसका सही उत्तर क्वेश्चन नंबर 36 का है Lord Charles Metcalfe. Question number 37, प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ उनतालीस से बयालीस ईस्वी किसके समय में हुआ था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड ऑकलैंड के समय में ये युद्ध हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर 37 का सही उत्तर है Lord Auckland. Question number 38, Kolkata से दिल्ली तक ग्रैंड ट्रंक रोड की स्थापना किसने करवाई थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड ऑकलैंड ने अठारह सौ उनतालीस में ये कार्य किया था।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड हार्डिंग ने, प्रथम ने नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, पंजाब का विलय ब्रिटिश शासन में किसके समय में हुआ था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी के समय अठारह सौ उनचास ईस्वी में ये कार्य हुआ और भारत का कोहिनूर हीरा भी इसके शासन में ही इंग्लैंड भेजा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, सिक्किम का विलय ब्रिटिश शासन में किसके समय में हुआ था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी 1850 में सिक्किम का विलय ब्रिटिश शासन में हो गया था लॉर्ड डलहौजी के समय में। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का सही उत्तर है Lord Dalhousie. Question number forty two, Wood dispatch को किसने लागू किया था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच को लागू किया था। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का सही उत्तर है Lord Dalhousie. Question number forty three, railway की शुरुआत किसके समय में हुई थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी के समय में रेलवे की शुरुआत हुई थी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में। बम्बई से थाने के बीच में ये रेल चली और रेल की जो रेलवे लाइन की जो लंबाई थी वो थी चौंतीस किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 44, भारत में नया पोस्ट ऑफिस एक्ट कब पारित हुआ था? तो इसका सही उत्तर है अठारह सौ चौवन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी के समय में भारत में नया पोस्ट ऑफिस एक्ट पारित हुआ था। क्वेश्चन नंबर 45, भारत में पहली डाक टिकट किसके समय में शुरू हुई थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी अठारह सौ चौवन के समय में पहली डाक टिकट भारत में शुरू हुई थी। क्वेश्चन नंबर 46, सार्वजनिक निर्माण विभाग व लोक सेवा विभाग की शुरुआत किसके समय में हुई थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी अठारह सौ चौवन में सार्वजनिक निर्माण विभाग तथा लोक सेवा विभाग की शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर 47, शिमला को ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसने बनाया था? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी ने शिमला को ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था। तो क्वेश्चन नंबर 47 का सही उत्तर है Lord Dalhousie. Question number 48, इनाम कमीशन की स्थापना किसके समय में हुई थी? तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड डलहौजी अठारह सौ बावन में इनाम कमीशन की स्थापना हुई थी।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी के समय किन दो नगरों के बीच पहली बार बिजली से संचालित तार सेवा की शुरुआत हुई थी? तो इसका सही उत्तर है कलकत्ता तथा आगरा के बीच में ये सेवा पहली बार शुरू हुई थी अठारह सौ तिरपन में। तो इसका सही उत्तर है फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का कलकत्ता एवं आगरा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, किस गवर्नर जनरल को शिक्षा सुधारों के लिए जाना जाता है? तो उसका सही उत्तर है लॉर्ड विलियम बेंटिंक को शिक्षा सुधारों के लिए जाना जाता है। तो साथियों ये थे फिफ्टी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आधुनिक काल से जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी और अन्य कंपनियों के विषय में हैं। और अगली वीडियो में फिर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।